Hello everyone, welcome back to this Math on RRC group D previous question series from the basic aegdem chal raha hai, ठीक है ? यह basic chal raha hai, मतलब sir, इसमें एकदम basic questions है , इसमें formula revision सब कुछ एक साथ हम लोग करके चलते हैं, ठीक है ? तो देख लेता है क्या दियावाइ sir, हम लोग समझता है, यह पहला वाला question if the total surface area of a cube, a cube का total surface area आपको दिया हुआ है is six square unit, then what is the volume of the cube ? अब बताओ sir, cube का surface area total क्या होता, six square होता है, जब की cube कैसे design होता है, sir, ऐसा अगर के छे तल होता है, इसका कितना six surface होता है, छे surface में हर एक surface का square होता है, a square होता है, मतलब area होता है, a square करके, ठीक है, तो समझते, six square आपको six, दिया है, a बरबर one हो गया, then what is the volume of the cube, इसका volume क्या हो जाएगा sir, sir, इसका volume हो जाएगा, a cube बन जाएगा that is equals to one cube unit, इसका लंबाई चौडाई गुना उचाही हो जाता है, इसका volume का formula, ठीक है, एकदम basic सा questions है, और कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, आस अगरते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो चलो देखते है, next question क्या दिया होगा है, देखो sir, एक चीज़ चैनल पर अगर नहीं हो, सब्सक्राइब कर लिए कर रहे हो, और दोस्तों के साथ share कर लिए अगरो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप share नहीं कर पार हो, कोई भी इसमें कोई पावंद नहीं है, आप देखते रहा हो, ठीक है, लेकिन follow अगर कर रहे हो, तो continuously follow करना ऐसा नहीं कि कर रहे हो, फिर निकल जा रहे हो, फिर आके बोलता हो, सर यह नहीं बन रहा है, ऐसा नहीं है, continuously follow कर रहे हो, मैं सिखाते जाओंगो, step by step आपको सब कुछ सिखाते रहाओंगो, ठीक है, तो देखो दिया हो है, the area of the semicircle is 77 square meter, find the perimeter, इसका perimeter क्या निकालना है, area of the semicircle, अब semicircle का फंड़ा हम लोग समझते हैं, बहुत ही बैतरीन से सवाल है, हम लोग थोड़ा सा समझेंगे, फिर जाके पूरा clear हो जागे, semicircle का area क्या दिया हो है, area बरावर 72, 7 square meter, यह square meter है 77, ठीक है, तो यहां से क्या हो जाता है, सर, pi r square, half pi r square, बरावर आपका 77 दिया हो है, ठीक है, ध्यान लगाओ, तो यहां से pi r square क्या हो जाता है, सर, यहां से r square निकाल लेता है, क्या होता है, सर, यह pi r आता है, यह 2 pi r के pi r आता है, प्लास 2 r आता है, तो pi मतलब, सर, 22 बटा 7 गुना 7, प्लास 7 दुना 14, तो कितना होता है, 22 साथ 14, कितना होता, 36 हो जाएगा, option number one should be the correct answer, ठीक है, बन गया, यह question, कोई दिक्कत इसमें, आसा करता है, कोई दिक्कत नहीं है, तो चलो, चलता है, next question का दिक्कत नहीं है, तो, कि इसके बाद, आपका menstruation का कुछ नहीं निकले, कुछ नहीं आटके, स्वरी, कुछ नहीं निकले, कुछ नहीं आटके, ठीक है, एक संकू का, क्या होता है, radius अगर r होता है, यहां से ही, इसका यह होता है, उचाई होता है, h होता है, हमीं क्या निकालना है, whole surface area, एक होता है, उसका curved surface area, मतलब, देखो, यह तीरजा वाला जो होता है, यह slant height होता है, इसे कहता है, अगर इसका radius r दिया हो है, 7 है, h है, 24, तो क्या हो जाएगा, इसको एक triangle के तरह ड्राव कर लेता है, यह 24 दिया हो है, यह 7 दिया हो है, तो यह 25 होना अनिवारी है, ठीक है, तो length slant height कितना आ गया, 25 हो तो इसका formula क्या होता है, पाई r l, यह होता है, curve surface area, प्लास पाई r square, यह होता है, नीचे वाले जो surface area है, उससे मिलके total surface area आ जाता है, तो पाई r l का value क्या होता है, पाई r l का value हो जाता है, आपका, दो 22 बटा साथ, 22 बटा साथ, गुना r का है, 7 द होती है, खतम गानी, तो जैसे ही इसका calculation हम लोग निकालने के को कोशिस करेंगे, यहां से क्या मिल जागा सर, साथ कर जागा, पच्चीज इंटू 22, तो पच्चीज इंटू 22 कितना हो, जाता सर, 550, अचा प्लास इदर साथ कर जागा, 27 कितना होता, साथ दूना 14, साथ दून कर रहे हो की नहीं, या फिर प्रैक्टिस कर रहे हो की नहीं, ठीक है, तो तुरंट चलता है, नेक्स्ट कोशिन के तरफ देख लेता है, क्या दिया हुआ है, मेन कोशिन, बेसिक सा कोशिन दिया हुआ है, 15 मीटर लंबाई और 8 मीटर चोड़ाई वाले, आयत का खेतरफल, य यह RRC Group D 2014 में पोशे है ठीक है, ध्यान लगाँ, एक दियान लगाँ, आयत का और क्या क्या है, आयत का लंबाई L लिखते है, चोड़ाई को ब्रेट लिखते है, बी लिखते है, तो इसका पेरिमीटर क्या होता है, टू इंटु एल प्लस भी हो जाता है, इसका पेरिमीटर आप लिख सकते हो, पेरिमीटर, ठीक है, इसका एरिया क्या हो जाता है, एरिया हो जाता है, इसका डियागनल का लेंध कितना होता है, इसका डियागनल लेंध होता है, मतलब कर्ण का लेंध कितना लंबाई क्या हो जाता है, सर कर्ण का लंबाई हो जाता है, रूट अंडर L स्क्राइब सुर्ण रूट अंडर एल स्क्राइब प्लास वी स्क्राइब थीक है इसमें कोई दोर आ है आपको आशा नहीं है तो चलता है नेक्स्ट कोष्चेन का दरफ देख लेता है क्या दिया हुआ यह ऐसा question तो आपको कभी भी नहीं पूछेगा यह तो 6 हो जाएगा डायमेटर ठीक है लेकिन क्या पूछ सकता है circle का circle का area क्या होता है area का formula क्या होता है हम लोग formula लेके थोड़ा सा इसमें चर्चा करेंगे pi square इसका perimeter क्या हो जाता है सकी गता है सरी मिटर का होता है लोग अगर अयर्धा बना दिया जैक तो इसका area क्या हो जाता है half pi are square और इसका perimeter क्या हो जाता है shitlas seems की और है plus इसका perimeter इसे कहा जाता है और द eday सरकल या फिर सेमी सर्कल कहा है जाता है ठीक है तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेशन का दरफ हां से चलो चलता है हुआ कि दस मिटर लंबाई पांच मिटर चौड़ाई अच्छा फांच मिटर साथ देखो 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 सर्फिस एरिया ओफ टेन मीटर लांग यह चोड़ाई है तो लंबाई के साथ जो area surface area आएगा या फिर area आएगा क्या यह दो surface होगा हां सथ 2 surface का होगा तो 2 into l into h यह आगया plus उसी तरीके से चोड़ाई के साथ जो surface area क्योंकि दिवार का देखो लिखाओ है ना find the surface area total surface area बोला गया था ठीक है तो 2 into b into h आएगा two common ले लेते है तो formula क्या होता है इसका surface area 2 into lb plus bh plus lh यह हो जाता है formula ठीक है तो दो गुना पचास प्लास पांस तिन पंद्रा प्लास दस तिन तीस तो यह sequence में हमने नहीं किया हमने यूही गुना कर लिए इसके साथ इसका इसके साथ इसका और इसके साथ इसका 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 गुना कर लिए तो आप गुना करना खुद से देखो पचास तीन असी होता है असी और नाइंटी फाइब नाइंटी फाइब टूजा नौ दून आठर एक सो नब्बे आ जाता है कहां है option number four पे देखो दिया हुआ है तो यह कोई मतलब tough question है ऐसा कुछ नहीं था हमें क्या क करना इसका तोड़ निकालना किसी भी तरीके से इसको हमें solve करके लेके चलना है क्या answer आता है आपको check करना यह दो नंबर वाला question तो नहीं है यह यहां पर पांडेज ने गलत लिख दिया था 82 या फिर 90 का असपास question है नहीं 82 का ही question है ठीक है अब बता हूँ एक चीज़ किसी भी circle कर radius आर बढ़ रहा है तो देखो सर एरिया का formula का तो पाई आर का पावा दोग हाथ है दोग हाथ मतलब क्या formula अप्लाई हो जाएगा sir a plus b plus a b upon 100 कुछ भी हो जाए यही होता है format इसी में हम लोग एप्लाई तो कितना हो जाएगा 6 plus a plus 636 500 तो कितना हो जाएगा 612 2.3 6 आजाएगा आपका answer कहा है option number 2 is the correct answer ठीक है गुरुजी चलता है कोई दिक्कत आसा गरते कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा साम चाय पिले हां सा पिलीजिए the volume of the right circular cone is 100 pi centimeter cube and its height is 12 centimeter ध्यान लगाओ देखो volume दिया हो है right circular cone का ठीक है यह जो circular cone है इसका volume का formula क्या होता है 1 third pi r square h जहाँ पे h दिया हो है 12 centimeter h बराबर 12 centimeter formula हम लिखा दे रहे हैं आपको देख लीजिए आप फिर नहीं कहना कि गुरुजी नहीं लिखा है तो पाई-पाई-पाई-काड दिये तो आर स्क्वेर बराबर कितना होता है सो गुना तीन अपॉन बारा तो तीन चोके बारा होता है चार पच्चिस सो होता है तो radius क्या गय करना उसमें जिसका मेंसुरेशन खतम हो गया जिसका थोड़ा सा मैंत में तो उनका क्लियर हो जाता है ठीक है अगर आपका ऐसा है तो आप कर लिया करो एक बार एक बार करने में क्या दिक्कत है आप एक बार पढ़ लोगे फिर जाके आपको नमबर मिले इसके बाद नहीं समद कहना है यह मेंसुरेशन होने का बाद हम दो सेट प्रैक्टीक करेंगे 27 सेट हो चुका था तीन सेट करेंगे तो 30 हो जाएगा उसके बाद फिर से चैप्टर वाइस हम लोग आ जाएंगे ठीक है क्या यह पॉसिबल हो सकता है मैंसुरेशन को खतम हो ना दीजिए उसके दिया हुआ है घनक नहीं घन जो दिया हुआ है घनका साइड साइड से अगर ए होता है तो इसका वालिम कितना हो जागा सर वान त्री थ्री वान आ जागा कितना आता है बड़िया कोई दिक्कत आसा कोई दिक्कत नहीं है तो चलते है नेक्स्ट कोईशन के तरफ अच्छा यह 85 वाला कोईशन है पांच आया गया तो एट कहां गया सर गायव हो गया तो छोड़ो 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 दिमाग मत लगाता है नॉर्मली समझता है यहां पर देखो फाइंड दा वालिम आफ राइट सर्कुलर सिलिंडर अफ लेंद एटी सेंटिविटर देखो स इसका क्या है इसका सर्स डामीटर 14 मनलोग सातले लेता है रेडियस को वाल्यूम निकालने सर्ङ्इ अगर सिलिंडर है तो अलग है अगर फस्ट रम कहां जाता मतलब फरस्ट रम क्या होता कोई वी संकु का शियत मतलब संकु को उड़ा के कुछ दे दिया गया आपको ठीक ह अब क्या यूञा धिया और स्देट की जरूट कोiska सेले के के सीए जाकर की सबिक्सर दिनकाला निकालाईक्न और में एक न्सीलिस्टेश्न वाले को टा सकुष्टेशन मैं और सबस्क्राइक्न गुना साथ गुना साथ गुणा असी तो यहां से साथ साथ कर्ट दिया यह साथ साथ एस्ट इस्ट रियल वे ग्रुप डी देखो 2000 कितना में आया थर 2014 में कॉशन आया था ठीक है बहुत ही वयतर ही से सवाल है इसको क्या होता है सर्साथ से साथ बचा वा है साथ लुचा सदू ना सदू कोधा करेंगे सिरो फोरटीन और यइस्थी ऑचा सर जी रहाग जार चुकह 32 में रखतीान थी गुणा शोंभी सुभ आ यारा इसको गुणा करें हैं तो कितना गई हो जञें ? टू ट्रीटू वान टॉ ट्री टू न की जिरो एस इहज़ करेक्ट है 11 से गुणा करने का नियम हो यह होता है एक पहला वा बीटिविश पली उसका शाовड़ के से अब देखं से सर्फिसरिया क्या होता है रेडियास दिया हुआ है 4 सेंडियूटर, एक स्पियर का सर्फिस एरिया होता है फ्र पाई आड़ स्कार, फोर इंटू बाइस बटा साथ इन्टू चार गुना चार चार चुके सोला चुके चौशट चौशट पाई आ जाता है यह एंसर 64 पाई ठीक है यह आ जाता है आपका 64 पाई कहां है आंसर देखो से 64 पाई आप्शन नमबर वन पर दिया हुआ है ठीक है इसमें कोई दौर आय नहीं है इसे 3 हाता है है हांसा गरते नहीं तो चलते हैं नेक्स्ट रिप्षान हांसा चलो चलते है सर्कूलर फिल्ट के एरिया का फॉर्मूला हमें पता है कि पाया आए पटा होता है अब अगर इसका corn जो एक पीजा कए पीजा से कैसे काड लिया यहाँ से लेकर एक काड लिया एक पीजा से दिखाता ना पीजा फ्रॉट कैसे होता है कैसे समझ में आएगा यह वाला सेक्सें टोटल काड लेता है उसके बाद वाखी का डिवाइड किया जाता है इस तरीके से तो दिखाता है हाँ सर अब देखो सर इसका अगर बोल दियागी 30 डिग्री वाले एंगल का एरिया कितना हो तो तीन से काटेंगे तीन बाराच अतिस होता है तीन बाराच अतिस तो 625 बटा बाराच पाई आ जाएगा यहां पर तो 625 पाई आएगा क्योंकि यह नॉर्माल एंसर मांगा था हमने थोड़ा सा एडवांस सीख लिये और कुछ नहीं अलग किये ठीक है चले चलो यहां पर दिया हुआ है उसका आयतर निकालना है तो सब क्या हो जाएगा उसका वॉल्म टेन इंट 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 फाई लंबा ही गुना चौड़ा ही गुना उचाही होता है आट पाच चालिस चार सो आजाएगा क्यूबिक सेंटिविटर इसका वॉल्म ठीक है सबसे लंबा वाला कौन सा लकड़ी रख सकते हैं उसका साइज बताओ तो क्या होता उसका डाइगनल हो जाता तो रूट अंडर ए स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर प्लस सी स्क्वेर हो जाता इसका फॉर्मूला तो रूट अंडर दस स्क्वेर प्लास आट स्क्वेर प्लास प अब देखो से सर्क्ल रेडियस चार चार रेडियस वाले सर्कल के अंदर कोई एक स्क्वार रख रहे हो तो इसका जो डायमेटर होगा क्या यह स्क्वार के ठीक है सब्सक्राइब बोला गया था इंस्क्राइब बोला था अच्छा सब्सक्राइब इने सर्कल अच्छा ठीक है अच्छे इनिस्क्राईब्ड बला था घ्ल अंदर इन मतलब अंदर है बार मतलब बार्दियावाय है ठीक है अब ध्यान लगाओ यहां से इस का जो डामीटर है क्या यह जो ए Ciao क्प स्क्राइब एक्र मिल रहा था उस इसका एरिया निकालना तो ए स्क्वेर क्या हो जाएगा सर एस्क्वेर बटा दो मतलब 32 दुना चौंसर आजता है खतम कानी आप्शन नमबर थ्री मर गया राजा रानी ठीक है कि इसमें कोई दौराय नहीं होना चाहिए कि कुईस्चन्स इजी है तो इजी है एकदम इजी लगना चाहिए टफ नहीं लगना चाहिए मतलब प्रिप्रेशन खराब है टफ लगेगा तो कि समझ गए या फिर कोई डाउट है आसा करता है अपने समझ लिए अचाहिए भी करता है अब दोड़ा सा स्पीड बढ़ाते है एक बुलक कर दिया हुआ है मतलब बैल गड़ी दिया हुआ है जिसका विल मेक्स करता है 5000 करता है कितना यारा किलोमेटर चलने पर सर यारा किल 5.5 जिस्टंस रेढियास कहते है रिज्टर यंक्ता वरीवलिशन निखान आटर अचर पाँरिखन बढ़्र यहां से क्या होता हैवडा में निकालना फॉनई में 5 ऑपर चल जिस चीचा है स Mich यारा वटिck पाउले इस होता है लुए और अश्य ही मिन निकालना तो हम नही साथ सो बटा सर बीस कर ले तो बीस पाइस साथ पाइस सेंटिमितर आप्शन नमबर थ्री सुड भी दा करेक्ट एंसर ठीक है थ्री करेक्ट एंसर होना चाहिए कुछ भी हो जाए नहीं तो थ्री नहीं आएगा तो फिर हम छोड़ के चल जाएंगे क्लास देखो दिस्टेंस सब्सक्राइब निकालना थिक है दोनों का डिस्टेंस बीटिन दे पेर आप पोजिट भाटिस मतलब इसका डाइगनल्स दिया हुआ है तो ध्यान लगाओ कितना यह आसान है देखो यह कुश्चिन ठीक है इसका डाइगनल मतलब 14 दिया है मतलब एक साथ हो जाएगा और दोसरे में तो पच्चीज ओना दूसरे में अनिवारी है यह अब हिसाब कर ले ना यह गोल्डेन ट्रैगन में मैंने पड़ा दिया तब पूरा डिटेल्स में पड़ाएगा हाला कि उसमें साउंड में थोड़ा सा प्राब्लम हो सकता है लेकिन आपको पढ़ने में दिक्क अब बताओ एक चीज़ सौ मीटर वाला फिल्ड बीस मीटर बीस रुपाय प्रती मीटर के इसाब से कितना खर्चा हो जाएगा सब दो हजार रुपाय खर्चा हो जाएगा खताम गारी अप्शन में दिया हुआ है इससे बढ़िया कोशिन क्या हो सकता है सर देको सर खलाशी बड्ली और घंग में के कोईशन अवील का अब बना लियागरो इसमें कोई दिकत्थ नहीं है अच्छा देखो 750 रुपाई लगता है, 1000 के 750 लगता है, 1000 ब्रिक्स के 750 लगता है, थ्यान लगाओ, अब देखो क्या दिया हो है, 25, 12.5, 7.5, डाइमेंसेंस, ठीक है, इनका डाइमेंसेंस दिया हो है, 25, 12.5, अच्छा, 7.5, 25, what will be the cost of the bricks used to making 200 meter long, 1.8 meter high and 37.5 cm broad wall, दिवार कितना बनाया, 200 meter का लंबाई, 1.8 meter का चोड़ाई, 37.5 cm के, मतलब हाई, हाइड वाले, अब मीटर डेसी मीटर सेंटी मीटर में दिया हो है, तो मीटर को सेंटी मीटर में करता है, मीटर से सेंटी मीटर होगा, कितना, डेसी सेंटी यह 25, गुना 12, 10, 5, गुना 75, इतना ब्रिक्स लग रहा है, ठीक है, एक ब्रिक्स का प्राइस लगता है, 1000 ब्रिक्स का प्राइस लगता है, कितना रुपए, 1000 ब्रिक्स का प्राइस लगता है, आपको यह जो दिया होगा है, उतना ही रुपए लगता है, कितना रुपए दि लिए तो समニ्हों जेको इसका पोइंट अताता है इसका पोइंट इंया तो देको सका ची इसका पॉसे अंतर निगया थैज यह साल थी त्थी अच्वित थ्थी 0,006, continu थी इनिमें 15, evde25 25 25 25 जेठ लप रोच थी किस थी इह थी तो थी Season 15 से कितना हो जागा, शती सात है तो पांस से कितना हो जागा पांच चेकतीस अब देखो छे आट-छे पंदरा बचा हुआ है तो छे आट आट अर तारीस फोटी एट और पंदरा के नब्बेश गुना नब्बेश कितना होता है तर नौ आड़ बात्तर तू कैरीफोर्ड साथ रहे जा रहा है है करिफोर्ट साथ चेडिना हो रहा है नौट बाद तर के करिफोर्ट चाटिज यहां से पॉइंट थरी तो टो डोबल जिरो होना चाहिए और टो डॉबल जिरो होना चाहिए तो चलता है नेक्ष्ट कोश्चन के तर catches कोई दिख्कत हासा करता है को दिख्कत नहीं अब बता एक चीज कितना अजाना कितना इंक टफ है यह मुझे थो हम स assistants करण में एकुलिकल्चर में कौस्ट कितना उता ज़्यकल्चर है से capital cost कि iai 160 रुपे पर हेक्टर पड़ता है है only BY 144 रूपे पड़ाय act total 14 1940 रूपे पड़ायए ठीक है ड़ खॉस्ट अपवान कर लेता है यह उसी का मतलब है मिटर का मिटर करने में कितना होता है कि हम्या अगटा 左, किलो-क्ट्र का मीटर उसी सो इसंसा आघ जुघ नटिना का होता है तो धो जजआ तो कि एथना आटा है यह आता है एतना एडिया तो इसका साइड किदना हो जागा? साइडस हो जागा 300 मिटर करके साइडस हो जागा तो इसका चारो दिवारों को शेत्रफल को आजगा नगा सबारास वहाल वाज़ा अ मतलब कोस्ट कितना पड़ लागा से वैंटीफाइब करल चाहिए कोई दिक्कत नहीं है जेतना आसानी से आप करप पाऊ ग wynis the area of square, तो इसका side से हम लोग पकड़ ले तबी तो बी बराबर किदना हो जाएगा, sorry A बराबर किदना होना चाहिए, सर बी रूट टो होना चहिए था, ए बराबर बी रूट टो होना चाहिए था, क्यों कि की की डागनल का square, sorry A root to formula होता होता, जितना आसान लग रहा है उतना आसानी है यह questions और कोई दिक्कत नहीं है यह सब हम लोग एक बार कर लेता है थोड़ा सब इस ही हम लोग का strengthen हो जाएगा तो उसके बाद हम लोग फोड़ देखने है ठीक है the breadth of a rectangular hall three-fourth of its length length का three-fourth तो breadth क्या हो जाएगा length का three-fourth तीन बाटा चार length ठीक है यहां तक दिया हो है area of the floor is 768 meter square meter then the difference between the length and the breadth of the hall अब ध्यान लगाओ इसका 768 क्या हो जाएगा length into 3-4 L बराबस 768 आना चाहिए तो length कितना हो जा रहा है length square कितना हो जाए तो तीन से तीन दुना चे तीन पाच पंद्रा तीन चुकाट रहा तो 256 गुना चार कितना हो जाएगा इसका length कितना हो जाएगा यह देखो 256 में मुद्रा से 16 16 हो जाना त्या नो तीन दूना चार तो 904 तीन दूना च्छे दूना बारा तो इतना आता तो कितना आता है सर यह आगे आपका हजार चौविस तो 32 का स्कुएर आ जाता तो यह आ गया आपका L बराबर 32 ठीक है यह दिख रहा है ना हजार चौविस वाले जो निकाले सिखा दिया ना यह निकला ना हां सा 32 लेंद 32 आ रहा है मतलब ब्रेट कितना आ रहा है सा 3 बटा 4 इन तो 32 हमें एक बटा 4 निकाल लेते तो खतम हो जाता सा 3 बटा 4 गुना 32 तो 4 आड़ बटीस होता है 8 तीन चौबिस आ रहा है तो इनका गैप कितना हुआ 12 दूना 24 बारतीना थे खूर एक सिलिंडर एंड कोन फेम हईट और रेडियस यह कुष्चन सा आ सकता है गुरु जी तेको सेम रेडियस सेम हाइट काह एक सिलिंडर हैं और कौन है ठीक है यह हम लोग बच्पन से पढ़के आया है वाल्यों कितना होता है इस तुन वान भान है इश्टू ठीव इसी करण से इसा होता है दर इडिया सर्क्ल का दिया हुआ है एक रेडियास दिया हुआ है थर्टीन सेंटिमिटर एक कॉर्ड दिया हुआ है जो कि बारा सेंटिमिटर का है अच्छा ठीक है एक कॉर्ड का लेंद एभी का हमें लेंद निकालना है जो की बारा सेंटिमिटर दूरी पे दिया हुआ है देखो सर एक चीज़ ध्यान लगाओ यह यह रेडियास तेरह है ठीक है तो हमने क्या पढ़ा था सर पांच बारा तेरह का ऐसा कुछ ट्रिपलेट प यह इतना बहत्रिन सा चीज है इसको कभी भूलना मत देखो आफ्टर इंक्रीजिंग इच साइड और एक्टेंगल बाइफिटी परसंट एरिया विल बी इंक्रीश प्लस पचास प्लस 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 पचास प्लास पचास इंटू पचास अपन हंड़िड तो यह फॉर्मुल उतना जल्दी आप समझ पाओगे उतना चल्दी आपके वह लिए हो जयगा यह को स्हिशंट को सब्सक्र Bar scores लंग बारा लंबाई आट चॉडाई वाला उल्स सेब्मकीतर वाइट एटे रूपीज ऑफ 20 पार मीटर स्क्वार हमें चौड़ाई या फिल लंबाई 75 का कोई जरूती नहीं है हमें 20 मीटर स्क्वार करके हमें खर्चा पड़ रहा है ठीक है जान लगाओ देखो हमें कितना मीटर करके लग रहा है सर्फ पार मीटर स्क्वार दिया हुआ था यहां का आगया टोटल लेंथ अच्छा ठीक है टोटल एरिया आगया 96 बटा 75 अपन हंड़ेट करें तो कितना आ जागा सर इसका चौड़ाई मिल जागा वी ते अच्छा चौड़ाई दिया हुआ ता लंबाई मिल जागा तो 75 ऊपर हंड़ेट कर लेत तो 25 त्या पाचत्तर 25 सो क चाथ इन बारा चाथ दुनार तो 128 आ जाता इसका चौड़ाई आ जाए लंबाई आ जागा तो 128 मिल लंबाई वाले का 20 करके कितना खर्चा पड़ेगा आट दुना सोला बारा दुना 24 तो 2560 2560 खर्चा पड़ता है ठीक है यह 75 का खर्चा था यहां पर मीटर स्कॉर नहीं ह पूचा गहता है सर यह 2010 14 वाला क्वेश्चन गुरकपुरा अरभी देखो सम् चतुरबूज दिया वाए फिल्ले स्पेप आफ रॉंबस distance between the pair of the opposite vertices कितना दिया हौँ AIQ 14 दिया य कितना साथ कितना हो जाएंगा कितना फोल्जाइगा 25 का फित्ना यादल फाव लिकार स्थे ने कितना को कटड़ेंगा थिक है मतलब चारो तरब से गेरने लिए कितना खर्चा पड़ेगा तो 25 चोंगे 100 होता है इसका पेरिमीटर हो जाएगा 25 चार साइड से 25 चोंगे 100 तो 20 मीटर करके खर्चा होगा तो 2000 रुपए खर्चा हो जागा आप्शन नमबर वन सुट भी दर करेक्ट आंसर ठीक है यह इतना आसान है यह इतना आसान है कि बैठे बैठे गी कोश्चन पढ़ते बढ़ते ही कुश्चन का अंसर आ जागा ठीक है यह जो लास्ट कोशन है यह आपका होमवार के यह गुरुक्पुर रेलवेग ग्रूप टी 2014 में पूचे गया थे ठीक है हम क्या करना है इसे चैनल को क्या करना है सब्सक्राइब कर लिया करो और बेल आइकन को प्रेस कर दिया करो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं थैंक यू बाइबाई स्टे ट्यून फॉर नेक्स्ट क्लास